नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar और मैं हूं आपके साथ विशाल झा। जदयू में विलय करने के बाद से ही upendra kushwaha ऐसा एक भी मौका नहीं छोड़ रहे हैं जहां वो बिहार की जनता को ये बता सके कि सीएम नीतीश से उनकी मित्रता जो है वो उनके लिए कितना महत्व रखती है। वो हर एक मोड़, हर एक कदम पे सीएम नीतीश के साथ खड़े नजर आते हैं। ऐसे में कोई भी व्यक्ति या पार्टी उनके ऊपर किसी भी तरह की टिप्पणी करती है तो upendra kushwaha सबसे आगे आकर अपना बयान देते हैं। इसी क्रम में बात करें तो बिहार के नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav जब सड़क से लेकर सदन तक सीएम नीतीश को घेरने का प्रयास करते हैं और सीएम नीतीश के ऊपर अमर्यादित लहजे में टिप्पणी करने का प्रयास करते हैं तो सबसे आगे आकर अपना बयान देने के लिए upendra kushwaha ही आगे आते हैं। दरअसल मंगलवार को बिहार विधानसभा में पुलिस के द्वारा बलपूर्वक विपक्षों को सदन से बाहर निकाल दिया गया। ऐसे में जो है वो tejashwi yadav काफी गुस्सा हो गए और उन्होंने शाम को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सीएम नीतीश के ऊपर एक के बाद एक हमला बोला। उन्होंने अमर्यादित लहजे का इस्तेमाल करते हुए ये तक कह दिया कि बिहार की बल्कि देश की राजनीति में सबसे बड़का झूठा मुख्यमंत्री अगर कोई है तो वो है सीएम नीतीश। इसी बात को लेकर के जो है वो upendra kushwaha काफी गुस्सा हो गए और काफी भड़क उठे। उन्होंने इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए tejashwi yadav को लेकर के एक ट्वीट किया और उन्हें लिखा कि tejashwi yadav को हमेशा अपनी मर्यादा का ख्याल रखना चाहिए। वो भले ही बिहार की राजनीति में उन्होंने कई सालों तक लालू यादव के साथ काम किया, लेकिन आज तक अगर किसी ने भी लालू यादव को ललुआ कहने का प्रयास किया तो upendra kushwaha ने उसका मुंह तोड़ जवाब दिया। तो upendra kushwaha का यही कहना था कि हम लोग हमेशा ही लालू यादव जी को भी मर्यादित लहजे में संबोधन करते थे, लेकिन उनके बेटे जो है वो कहीं ना कहीं सीएम नीतीश को मुख्य-, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को जो है वो मर्यादित लहजे में संबोधन नहीं करते हैं। ऐसे में उनको अपने शब्दों का चयन बहुत सोच समझ के करना चाहिए और साथ ही अपने मर्यादा का ख्याल भी रखना चाहिए। इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए upendra kushwaha ने यह तक कहा कि tejashwi yadav एक ऐसे बेटे हैं जिसने अपने पिताजी को ही शौचालय में बंद कर दिया था, तो उनसे क्या ही उम्मीद किया जाए। वो उन्हें किसी भी तरह की समझ नहीं है। वो जब गठबंधन की सरकार थी, जब हम उनके साथ शामिल थे, तब भी वो लोगों को अमर्यादित लहजे में संबोधन करते थे। उनके भले ही कभी भी हिम्मत ना हुई कि हमारे साथ अमर्यादित लहजे में बात करने की, लेकिन वो पार्टी के तमाम नेताओं के साथ अमर्यादित लहजे में ही बात करते थे। ऐसे में इस तरह के गंभीर आरोप लगाते हुए upendra kushwaha ने tejashwi yadav को जमकर घेरा। उन्होंने ये तक कह दिया कि tejashwi yadav जो है अभी काफी बच्चे हैं और उनके पिताजी जेल से बाहर नहीं है, इसीलिए जो है वो अनाप शनाप बोलते रहते हैं। ऐसे में अगर लालू यादव आज के समय में अगर जेल से बाहर होते तो वो अपने बेटे को जरूर समझाते, लेकिन tejashwi yadav का जिस तरह का सोच हो गया है वो भ-, वो अपने पिता का भी बात नहीं मानते हैं। ऐसे में इस तरह के बड़े आरोप लगाते हुए upendra kushwaha ने एक बार फिर से यह साबित कर दिया कि सीएम नीतीश पे किसी भी तरह का लांछन या आंच लगता है तो वो उनके लिए हमेशा खड़े रहेंगे। जदयू कोटे से एमएलसी बनाने के बाद से ही जो है वो upendra kushwaha ऐसा कोई भी मौका नहीं छोड़ रहे हैं ताकि वो सीएम नीतीश को खुश कर सके। ऐसे में जब एक और बात उठ जाती है कि बिहार को तीसरा डिप्टी सीएम मिल सकता है और upendra kushwaha का नाम उसमें सबसे ऊपर आ सकता है, तो ऐसे में इस तरह की, अ, जो, अ, परिस्थिति होती है उसमें जो है upendra kushwaha पूरी तरह से प्रयास कर रहे हैं कि वो सीएम नीतीश को खुश रख सके और जो है उनके लिए जितना आगे बढ़कर हो सके वो बोले, ताकि उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा मंत्रिमंडल मिले। तो ऐसे ही जैसा कि आपने देखा कि किस तरह से upendra kushwaha जो है सीएम नीतीश का बच बचाव कर रहे हैं और एक ही एक ही तीर से दो निशाना कर रहे हैं। वो सीएम नीतीश के साथ उनका बचाव भी कर रहे हैं और tejashwi yadav के ऊपर हमला भी कर रहे हैं। ऐसे ही तमाम खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए हमारे Facebook पेज को लाइक और फॉलो करें। इसके साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।
Live Bihar यूट्यूब पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।